स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों अगर आपकी उम्र इस वक्त कम है, यानी 25 साल, 30 साल, 35 साल या फिर 40 साल, और आप अपने भविष्य के लिए चिंतित हैं कि आपको आगे क्या करना है, तो दोस्तों आपको अभी से सिर्फ थोड़े से पैसे बचाकर, यानी हर महीने सिर्फ 1200 बचाकर निवेश करना है, जिससे आप अपने भविष्य की सारी ज़रूरतों को आराम से पूरा कर सकते हैं बिना टेंशन लिए। क्योंकि दोस्तों निवेश प्लान करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपको आने वाले टाइम में जब ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, चाहे से आपको कोई घर खरीदना हो, बच्चे की शादी करनी हो या फिर आपका कोई बिजनेस करने का प्लान है, तो आपको एक साथ ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ेगी और आप कभी भी लोन लेकर ना तो घर बना सकते हैं, ना बच्चे की शादी कर सकते हैं और ना ही कोई बिजनेस प्लान कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब हमारी उम्र कम होती है तो हमेशा हमें एक ऐसे निवेश ऑप्शन के बारे में सोचना चाहिए जहां पर हम थोड़े से पैसे निवेश करके इतना बड़ा फंड बना सकें जिससे हम अपने ये सारे काम आराम से पूरे कर सकें। वैसे जब हर महीने थोड़े पैसे निवेश करने की बात आती है तो हमारे पास पहला ऑप्शन होता है बैंक आरडी का। लेकिन दोस्तों वहाँ पर ब्याज दर अब आपको बहुत ज़्यादा कम मिलती है। अगर हम बैंक की ब्याज दर की बात करें तो पाँच से लेकर छः फीसदी तक की आपको ब्याज दर मिलती है। और इसी तरह अगर हम महंगाई दर की बात करें तो वो भी लगातार सात परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है। इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर आप आज सौ रुपये का कहीं निवेश करते हैं तो एक साल के बाद आपको एक सौ छः रुपये मिलेंगे। जबकि दोस्तों अगर आप आज कोई चीज़ सौ रुपये की खरीदते हैं तो एक साल के बाद आप उसे एक सौ सात रुपये की खरीदेंगे। तो आप सोच सकते हैं कि आपके जो सौ रुपये निवेश किए हुए हैं वो एक सौ छः रुपये मिलेंगे, जबकि उसी वक्त सौ रुपये का सामान एक सौ सात रुपये का हो चुका होगा। यानी कि आप अपने निवेश पर महंगाई को भी बीट नहीं कर पाएंगे। तो आपको हमेशा एक ऐसे निवेश ऑप्शन को चुनना चाहिए जहां पर आप महंगाई को भी बीट कर सकें और अपने लिए इतना बड़ा फंड बना सकें जिससे आप उस वक्त की सारी ज़रूरतों को पूरा कर सकें। तो दोस्तों आज हम केनरा की एक ऐसी ही स्कीम लेकर आए हैं जिसके अंदर आप बारह सौ रुपये महीना निवेश करके यहाँ पर करीब नौ करोड़ तिरासी लाख रुपए का फंड तैयार कर सकते हैं और इससे आप अपने भविष्य की सारी ज़रूरतों को आराम से पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम जानते हैं इस बेहतरीन स्कीम के बारे में, उसके बाद हम कैलकुलेट भी करेंगे कि इसके अंदर आप बारह सौ रुपये महीना निवेश करके कितने टाइम के बाद इतना बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों निवेश के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है रिटर्न। अगर हम इस स्कीम के रिटर्न की बात करें पिछले छः महीने की, तो स्कीम ने 3.14% का रिटर्न दिया है। अगर हम एक साल की बात करें तो स्कीम का रिटर्न 28.75% का है। पाँच साल की बात की जाए तो स्कीम ने 32.44% का रिटर्न दिया है। और दोस्तों ऑल टाइम की बात करें, जब से स्कीम शुरू हुई है तब से लेकर अब तक लगातार इस स्कीम ने एनुअली 30.92% का रिटर्न दिया है।
दोस्तों, ये एक Mutual Funds की स्कीम है जिसका नाम है Canara Robeco small cap fund. इसका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर स्मॉल कैप कैटेगरी के जो शेयर हैं उनके अंदर निवेश किया गया है। दोस्तों, स्टॉक मार्केट के अंदर स्मॉल कैप कैटेगरी के बहुत सारे शानदार स्टॉक हैं जिन्होंने पिछले कुछ टाइम में काफ़ी शानदार प्रॉफिट दिया है और आगे भी उन स्टॉकों से एक अच्छे प्रॉफिट की उम्मीद है। अब बात आती है कि इसके अंदर आपको कैसे निवेश करना है। तो दोस्तों, Mutual Funds के अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है SIP का, यानी कि सिस्टमैटिक investment प्लान का। ये ऑप्शन बिल्कुल RD की तरह काम करता है। इसके अंदर आपको ये स्कीम चुनकर सिर्फ एक बार सेलेक्ट करना है बारह सौ रुपये महीना। उसके बाद आप जो बैंक खाता इससे लिंक करेंगे इतने पैसे आपके हर महीने बैंक खाते से कटते रहेंगे और इसकी डिटेल्स आपको मिलती रहेगी। दोस्तों, अगर हम बात करें स्कीम के एनएवी की, यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है twenty four rupees thirty two पैसे का। दोस्तों, एनएवी होता है Mutual Funds स्कीम का यूनिट प्राइस, जो पैसे आप इसके अंदर निवेश करते हैं और जो एनएवी का प्राइस होता है इसके हिसाब से ही आपको यूनिट अलॉट की जाती हैं। बात करें रेटिंग की तो फाइव है और स्कीम का फंड साइज दो हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़ रुपये है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस स्कीम के अंदर निवेश किए हुए हैं। अगर हम बात करें SIP की तो इसके अंदर आप हज़ार रुपये से SIP शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, SIP आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या फिर ईयरली भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है टॉपअप का। जैसे कि अभी आपने यहाँ पर बारह सौ रुपये महीना से इन्वेस्ट स्टार्ट किया और आप आने वाले टाइम में सोचते हैं कि आपको इसे बारह सौ रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार या तीन हज़ार करना है, तो बाद में भी टॉपअप ऑप्शन के तहत आप इसे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर होल्डिंग की कि आपका जो पैसा है वो स्मॉल कैप कैटेगरी के किन शेयरों में निवेश किया गया है, तो दोस्तों टोटल 61 स्टॉक हैं जिनके अंदर आपका पैसा निवेश किया जाता है। अगर हम मेन शेयर की बात करें तो इसके अंदर K P R Mills, Can Fin Homes, V R Logistic, Mindtree, Cera sanitary ware, City Union Bank, जो दोस्तों बेहतरीन कंपनी है 61 स्मॉल कैप कैटेगरी की, उनके अंदर ही सारा का सारा पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो की तो ये भी कम है 0.40% का। दोस्तों, एक्सपेंस रेशियो होता है Mutual Funds का खर्चा, जो भी पैसे आप इसके अंदर हर महीने निवेश करेंगे और जो एक्सपेंस रेशियो होगा पहले इतने परसेंट पैसे आपके पैसे में से काटे जाएंगे और जो बाकी के पैसे होंगे उसके यूनिट अलॉट किए जाएंगे जो करंट एनएवी का प्राइस होगा। अगर हम दोस्तों बात करें फंड मैनेजमेंट टीम की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आपके पैसे को स्टॉक मार्केट के अंदर किन शेयरों में निवेश करना है ये मैनेजमेंट के तहत ही डिसाइड किया जाता है। इस फंड को मैनेज कर रहे हैं श्री दत्ता 2019 से और अजय 2021 से। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर Canara Robeco mutual fund house की तो इंडिया में 18 नंबर पर रैंक है। कंपनी स्टार्ट हुई थी 19 दिसंबर उन्नीस सौ सतासी में और कंपनी के पास जो AUM है यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट वो करीब सैंतालीस हज़ार आठ सौ छियासी करोड़ रुपए है। यानी इतने पैसे लोगों ने अलग-अलग स्कीमों के अंदर Canara Robeco mutual fund house के साथ निवेश किए हुए हैं। दोस्तों, ये तो बात हुई स्कीम की। इस स्कीम का जो रिटर्न है एनुअली वो है यहाँ पर 30.92% का, लेकिन आने वाले टाइम में इस स्कीम के अंदर अगर आपको सिर्फ 25% एनुअली का भी रिटर्न मिलता है और आप इसके अंदर हर महीने सिर्फ बारह सौ रुपये बचाकर निवेश करते हैं, तो यहाँ पर आप कैसे अपने लिए नौ करोड़ तिरासी लाख रुपए का फंड तैयार कर सकते हैं, इसे हम अब एक बार कैलकुलेट करके भी समझते हैं। दोस्तों, ये हमारे पास Mutual Funds का sip कैलकुलेटर। इस स्कीम के अंदर अगर आप हर महीने सिर्फ बारह सौ रुपये बचाकर निवेश करते हैं, रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम में 25% का। दोस्तों, इस स्कीम के अंदर अगर आप इस sip को कंटिन्यू करते हैं पाँच साल के लिए, यानी हर महीने आपको पाँच साल तक बारह सौ रुपये महीना निवेश करना है, तो यहाँ पर आप टोटल इसके अंदर बहत्तर हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इस पर जो आपको रिटर्न मिलेगा वो करीब इकहत्तर हज़ार आठ सौ तेरह रुपये का होगा, यानी पाँच साल के बाद आपके पास करीब एक लाख तैंतालीस हज़ार आठ सौ तेरह रुपये होंगे। दोस्तों, इस sip को अगर आप कंटिन्यू करते हैं दस साल के लिए, तो इस पर आपको एस्टीमेट रिटर्न जो मिलेगा वो करीब चार लाख पचानवे हज़ार तीन सौ छियासठ रुपये का होगा। बारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप इसके अंदर एक लाख चवालीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो आपको रिटर्न मिलेगा वो छः लाख उनतालीस हज़ार तीन सौ छियासठ रुपये का होगा। दोस्तों, अगर आप इस sip को कंटिन्यू करते हैं पंद्रह साल के लिए, तो बारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप इसके अंदर दो लाख सोलह हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो आपको रिटर्न मिलेगा वो इक्कीस लाख तीस हज़ार नौ सौ बयालीस रुपये का होगा, यानी पंद्रह साल के बाद आपके पास करीब तेईस लाख छियालीस हज़ार नौ सौ बयालीस रुपये होंगे। दोस्तों, इस पैसे को अगर आप इस कंटिन्यू करते हैं बीस साल के लिए, तो बारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप दो लाख अठासी हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो आपको रिटर्न मिलेगा वो उनासी लाख बयालीस हज़ार नौ सौ चौदह रुपये का होगा, यानी टोटल बीस साल के बाद आपके पास करीब बयासी लाख तीस हज़ार नौ सौ चौदह रुपये होंगे। दोस्तों, इस sip को अगर आप कंटिन्यू करते हैं पच्चीस साल के लिए, तो बारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप इसके अंदर दो लाख तीन लाख छियासठ हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इस पर जो आपको रिटर्न मिलेगा वो करीब दो करोड़ इक्यासी लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ तीस रुपये का होगा, यानी कि पच्चीस साल के बाद आपके पास करीब दो करोड़ पिचासी लाख पाँच हज़ार नौ सौ तीस रुपये होंगे। दोस्तों, इस sip को अगर आप कंटिन्यू करते हैं तीस साल के लिए, तो बारह सौ रुपये हर महीने के हिसाब से आप इसके अंदर टोटल चार लाख बत्तीस हज़ार रुपये का निवेश करेंगे। इसमें जो आपको रिटर्न मिलेगा वो करीब नौ करोड़ उनासी लाख सैंतीस हज़ार छः सौ अट्ठावन रुपये का होगा, यानी कि तीस साल के बाद आपके पास करीब नौ करोड़ तिरासी लाख उनहत्तर हज़ार छः सौ अट्ठावन रुपये होंगे। तो दोस्तों, अगर आप हर महीने आज सिर्फ बारह सौ रुपये बचाकर भी निवेश करते हैं तो अपने लिए इतना बड़ा फंड बना सकते हैं जिससे आप अपने भविष्य की सारी ज़रूरतों को आराम से पूरा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको एक बात और समझनी है, वो है रिस्क की। Mutual Funds के अंदर स्टॉक मार्केट का रिस्क होता है। अगर ये स्कीम आने वाले टाइम में आपको रिटर्न देती है कम, यानी ट्वेंटी परसेंट का, तो आपको मिलेंगे दो करोड़ अस्सी लाख रुपए। अगर ये स्कीम आने वाले टाइम में आपको रिटर्न देती है ज़्यादा, यानी थर्टी परसेंट का, तो आपको मिलेंगे पैंतीस करोड़ रुपए। तो दोस्तों यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क होता है, लेकिन अगर आप रिस्क लेकर एक बेहतरीन स्कीम ढूंढ रहे हैं जिसके अंदर थोड़े पैसे निवेश करके अपने लक्ष्य को पूरा करना चाहते हैं, तो Mutual Funds की ये स्कीम आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।